नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, हमने जो अभी Rakt ki Kahani नाम का जो पाठ पढ़ा था हिंदी की कक्षा पाँच की मणिमेखला बुक से, अब चलिए अब हम उसके ना बाकी के प्रश्न उत्तर और उसकी एक्सरसाइज करेंगे। ये पाठ तो ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं और इस पाठ का जो है वीडियो जो है मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ और आपके लिए मैं उसका लिंक जो है ना शेयर कर दूँगी, तो आप अगर इसे फिर से पढ़ना चाहें तो आप इसे पढ़ सकते हैं। तो अब हम इसके प्रश्न उत्तर और बाकी की एक्सरसाइज करेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं पहले इस शब्दार्थ से। तो Rakt ki Kahani के जो शब्दार्थ हैं, तो देखिए यहाँ पे मैंने वर्ड और मीनिंग्स दोनों लिखे हैं। रक्त का हिंदी अर्थ होता है खून, मतलब ब्लड। दूसरा है खोखला, खोखला मीन्स खाली, मीन्स हॉलो। स्वभाव का अर्थ होता है आदत, मीन्स आपका मूड या आपकी हैबिट क्या है। फिर सरल, सरल मीन्स आसान, इजी। फिर फिफ्थ है चिकित्सक, चिकित्सक मतलब होता है डॉक्टर जो चिकित्सा करता है। फिर इसके बाद क्या है, सिक्स्थ वाला देखिए, सिक्स्थ वाला जो है उसका अर्थ है, मतलब अनुसंधान का अर्थ होता है खोज करना, मीन्स इन्वेंशन। फिर सेवेंथ है चक्रनुमा, चक्रनुमा मतलब चक्र के आकार का सर्कुलर जो पाथ होता है, व्हील टाइप का। फिर है एट्थ में रोचक, रोचक का अर्थ होता है रुचिकर, मतलब इंटरेस्टिंग। फिर इसके बाद है एक मुहावरा है इसी पाठ में आया हुआ, मुहावरा क्या है, पीठ थपथपाना। तो इसका अर्थ होता है शाबाशी देना। तो इसका अर्थ लिखने को ही आएगा, अगर आपको वाक्य में प्रयोग करने को आया तो आप वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। जैसे मैंने लिखा है, मैं अपनी कक्षा में प्रथम आया तो मेरी शिक्षिका ने मेरी पीठ थपथपाई, मैं शाबाशी दी। फिर चलिए आगे देखते हैं और क्या है। इसके बाद जो अपने टेक्स्ट बुक में है ना कुछ मौखिक प्रश्न है। मौखिक प्रश्न मतलब आपको ओरली आंसर देना है। तो पहला प्रश्न क्या है, नेहा कहाँ रहती थी? तो इसका उत्तर है नेहा कानपुर, यहाँ पे कानपुर एक प्लेस है, कानपुर शहर में रहती थी। फिर दूसरा प्रश्न है, नेहा क्यों चिल्लाई? तो उत्तर है खून देखकर नेहा चिल्लाने लगी। फिर थर्ड वाला क्या है, रक्त के कितने भाग होते हैं? तो उत्तर है रक्त के दो भाग होते हैं। कौन कौन से? एक सफेद, दूसरा लाल। तो ये थे मौखिक प्रश्न। अब चलिए देखते हैं लिखित प्रश्न में क्या है। लिखित प्रश्न मतलब रिटर्न आंसर। तो इसका पहला प्रश्न जो है, रक्त लाल रंग का क्यों दिखाई देता है? मीन्स ब्लड का कलर रेड कलर का क्यों होता है? तो इसका उत्तर है रक्त में लाल रक्त कण मतलब रेड ब्लड पार्टिकल्स बहुत अधिक मात्रा में होते हैं, उसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं, जिसके कारण रक्त लाल रंग का दिखाई देता है। तो ये है इसका उत्तर।
फिर सेकंड है, अनीमिया किसे कहते हैं? मीन्स अनीमिया जो एक डिसीज है उसे किसे कहते हैं हम? तो इसका उत्तर है अनीमिया एक तरह की बीमारी है। बीमारी मीन्स डिसीज है जो खून की कमी के कारण होती है। खून की कमी मतलब ब्लड की डिफिशियंसी के कारण होती है, उसे हम अनीमिया कहते हैं। फिर इसके बाद थर्ड वाला क्वेश्चन देखिए, घर में सब नेहा को क्यों प्यार करते थे? तो इस, इसका उत्तर क्या है? वह पढ़ाई में बहुत होशियार थी, इसलिए घर के सब उसे प्यार करते थे। फिर नेक्स्ट क्या है, चौथा क्वेश्चन है, हमें खाने की किन चीज़ों से लौह तत्व मिलता है? लौह तत्व मतलब आयरन हमें किस खाने की किन किन चीज़ों से मिलता है? तो उसका उत्तर है लौह तत्व हमें हरी सब्जियों जैसे कि ग्रीन वेजिटेबल, हरी सब्जियों मीन्स ग्रीन वेजिटेबल्स, पत्ता गोभी मीन्स कैबेज, पालक, स्पिनच, गाजर मीन्स कैरेट, आप और भी नाम लिख सकते हैं। तो लौह तत्व हमें हरी सब्जियों जैसे पत्ता गोभी, पालक, गाजर आदि से मिलता है। फिर फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, रक्त कण शरीर के किस भाग में बनते हैं? मतलब जो ब्लड है हमारे बॉडी के किस पार्ट में बनता है? तो इसका उत्तर है रक्त कण हड्डी के खोखले भाग में बनते हैं। जो हॉलो पार्ट होता है बोन के बीच में, वहां पे ब्लड बनता है। फिर सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है, रक्त कण कितने प्रकार के होते हैं, इन्हें हम कैसे देख सकते हैं? तो हमने मौखिक प्रश्न में भी पढ़ा था कि रक्त के दो भाग होते हैं। रक्त कण दो प्रकार के होते हैं, लाल रक्त कण और सफेद रक्त कण, और इन्हें हम माइक्रोस्कोप के द्वारा देख सकते हैं। माइक्रोस्कोप की सहायता से हम इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, सेवेंथ वाला क्वेश्चन है कि खून के सफेद कण हमारी क्या सहायता करते हैं? तो इसका उत्तर है खून के सफेद रक्त कण विभिन्न रोगों से लड़ने में हमारी सहायता करते हैं, मतलब हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं जो वाइट ब्लड सेल होते हैं। फिर इसके बाद सबसे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसे हम वैल्यूएबल क्वेश्चन या मूल्य परक प्रश्न कहेंगे, तो वह है कि स्वस्थ शरीर और संतुलित भोजन हमारे जीवन पर कैसे प्रभाव डालते हैं। ये क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है। स्वस्थ शरीर और संतुलित भोजन मतलब स्वस्थ हेल्दी बॉडी, स्वस्थ शरीर मतलब हेल्दी बॉडी और संतुलित भोजन मतलब बैलेंस डाइट हमारे जीवन पर, लाइफ पर क्या इफेक्ट डालते हैं। तो इसका उत्तर देखिए क्या है। इसका उत्तर है कि ये स्वस्थ शरीर और संतुलित भोजन और जीवन का बहुत गहरा रिश्ता है, बहुत डीप रिलेशन है इन तीनों के बीच में। यदि हमारा शरीर स्वस्थ होगा तभी हमारा मन भी स्वस्थ रहेगा और संतुलित भोजन करने से हमारे शरीर को क्या होता है, सभी आवश्यक पोषक तत्व मिलते हैं। कौन कौन से पोषक तत्व मिलते हैं हमें इसमें? विटामिन और कार्बोहाइड्रेट मिलते हैं। तो देखिए ये question Answers तो हमने कर लिया है, फिर और एक्सरसाइज देखते हैं। जैसे इसके बाद है ये क्वेश्चंस जो है ना, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स है जो कि ऑप्शंस यहाँ पे गिवन है, उसमें से हमें करेक्ट आंसर फिल करना है। तो फर्स्ट क्या है, खून के पानी जैसे तरल भाग को क्या कहते हैं हम, प्लाज्मा कहते हैं। मतलब फर्स्ट ऑप्शन ये वाला है, प्लाज्मा कहते हैं। फिर सेकंड है, छोटे रक्त कणों को हम केवल माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं, तो सेकंड में रक्त कण आएगा। फिर थर्ड है, जो हवा हम ग्रहण करते हैं उसमें ऑक्सीजन है, तो यहाँ पे ये वाला थर्ड वाला ऑप्शन में आ जाएगा। ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया। फिर फोर्थ है, जो हवा हम बाहर छोड़ते हैं उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है। बाहर छोड़ना मतलब ब्रीथ आउट, और जो हम ग्रहण करते हैं मतलब ब्रीथ इन करते हैं, तो उसमें ऑक्सीजन होती है। तो ये हमारे फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चंस भी हो गए। Then इसके बाद कुछ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस हैं, चलो देखते हैं इसमें क्या है। तो नेहा को उंगली नेहा की उंगली कैसे कटी फर्स्ट वाला, तो इसका उत्तर है पेंसिल छीलते समय। फिर दूसरा है प्लाज्मा किसे कहते हैं, तो उत्तर है रक्त के तरल भाग को, जो लिक्विड वाला पार्ट होता है उसे हम प्लाज्मा कहते हैं, जिसमें कि ये सारे ब्लड सेल्स फ्लोट करते रहते हैं। फिर थर्ड है खून की कमी से कौन सा रोग होता है, तो उत्तर है अनीमिया। इसके बाद फिर फोर्थ वाला क्या है, रक्त संचार प्रणाली पर अनुसंधान किसने किया, मतलब अनुसंधान करना मतलब उसको खोज या इन्वेंशन किसने किया जो ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम था, तो उत्तर है डॉक्टर हार्वे ने। तो ये थे एक्सरसाइज, और ये वैल्यूएबल प्रश्न तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। फिर इसके बाद क्या है, चलिए एक और देख लेते हैं हम। आ, वाक्यों को दिए गए काल की क्रिया से पूरा कीजिए। मतलब इसको जो टेंस दिया है, वर्तमान काल मतलब होता है प्रेजेंट टेंस, दूसरा भूतकाल मतलब पास्ट टेंस, और भविष्य काल का मतलब होता है फ्यूचर, फ्यूचर टेंस। तो उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे फिल करना है। तो पहला, नेहा काम करती है, प्रेजेंट टेंस में करती है। फिर सेकंड है, किसान खेत में हल चलाता था, because ये भूतकाल है। फिर मधुमक्खी फूलों का रस चूसती है, दैट मीन्स प्रेजेंट टेंस में है, प्रेजेंट टेंस में ऑलवेज है आता है, पास्ट टेंस में था और भविष्य काल में गा, गी, गे वाला, गा लेटर वाला आता है। जैसे कि क्या तुम कल बाजार, अब हमें भविष्य काल फ्यूचर टेंस में करना है तो जाओगे, तो यहाँ पे गा साउंड आएगा। फिर है बच्चा गेंद से खेल रहा था, भूतकाल है तो था आएगा। अब ये बुक की तो एक्सरसाइज ऑलमोस्ट हो चुकी है। अब हम एक और वर्कशीट देखते हैं। देखिए question आंसर ना आप इस तरह से भी लिख सकते हैं अगर आप चाहें तो। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कोई शब्दार्थ गिवन है कि जैसे रक्त मीन्स खून, खोखला मीन्स खाली, स्वभाव मीन्स होता है आदत। ऑलरेडी मैं इसके वर्ड मीनिंग बता चुकी हूँ आपको। चिकित्सक मतलब डॉक्टर, चक्रनुमा मतलब चक्र के आकार का, अनुसंधान मीन्स होता है खोज। अब देखिए ये सारे ना मिक्स question आंसर एक साथ दिए हुए हैं, जैसे कि मौखिक और लिखित सब मिक्स कर दिया है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इससे भी प्रिपेयर कर सकते हैं प्रॉपर, जो कि आपके एग्जाम के लिए वेरी हेल्पफुल होगा। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के कितने भाग होते हैं, how many parts of blood. तो उत्तर है रक्त के दो भाग होते हैं, एक सफ़ेद दूसरा लाल। यहाँ पे आएगा लाल, इसे इस तरह से लिखिए लाल। फिर दूसरा क्वेश्चन है, खून की कमी से कौन सा रोग होता है? तो उत्तर है खून की कमी से अनीमिया होता है। अनीमिया यहाँ पे आपको लिखना है अनीमिया, नाम में बड़ी ही मात्रा, अनीमिया। यहाँ पे कुछ कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है इसलिए आप उसे करेक्ट कर लीजिएगा। फिर थर्ड है, खून के सफ़ेद रक्त कण हमारी क्या सहायता करते हैं? जो वाइट ब्लड सेल होते हैं वो हमारी क्या हेल्प करते हैं? तो इसका उत्तर है खून के सफ़ेद रक्त कण विभिन्न रोगों से लड़ने में हमारी सहायता करते हैं। अब इसके बाद फिर फोर्थ वाला क्वेश्चन जो हमें कम से कम 20 से 25 शब्दों में लिखना है, मतलब कि करीब 2-3 लाइन में लिखना है। तो देखिए फोर्थ वाला क्वेश्चन क्या है, रक्त कण शरीर के किस भाग में बनते हैं और उन्हें हम कैसे देख सकते हैं? तो इसका उत्तर क्या है, रक्त कण हड्डी के खोखले भाग में बनते हैं और उन्हें हम माइक्रोस्कोप के द्वारा देख सकते हैं। फिर फिफ्थ वाला क्या है, शरीर में रक्त की कमी को कैसे पूरा किया जा सकता है? अगर आपके ब्लड डिफिशियंसी हो गई तो आप उसको कैसे पूरा करेंगे उसको? तो इसका उत्तर क्या है कि शरीर में रक्त की कमी को ताजे फल, मांस, हरी पत्ते वाली सब्जियां, पत्ता गोभी खाकर पूरा किया जा सकता है। मतलब कि जिस भी चीज़ से हमें लौह तत्व मतलब आयरन एलिमेंट मिलेंगे उससे हम रक्त की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो क्या क्या, फल, मांस, हरी पत्तेदार सब्जियां, पत्ता गोभी।
फिर है हमें तीस से पैंतीस शब्दों में इसका उत्तर लिखना। अभी कम से कम दो लाइन पे लिखना है तो आप करीब ये दो दो से तीन लाइन थोड़ा ज़्यादा लॉन्ग आंसर है, उस पर लिखना है। तो हीमो, इसका उत्तर है question है, हीमोग्लोबिन किसे कहते हैं? इसे हमारे शरीर के विभिन्न भागों तक कौन पहुंचाता है? यानी कि what is haemoglobin क्या है और ये जो है ना हमें डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी तक हमें कौन डिलीवर करता है। तो इसका उत्तर है रक्त में लाल रक्त कण की मात्रा अधिक होती है, उसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। जो रेड ब्लड सेल होते हैं बहुत अधिक मात्रा में होते हैं, इसलिए हमारे ब्लड का कलर भी रेड होता है और उसे हम क्या कहते हैं? हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन का लौह तत्व फेफड़ों से ऑक्सीजन लेकर उसे शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। मतलब क्या हुआ कि रक्त में लाल रक्त कण की मात्रा अधिक होती है, उसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। और हीमोग्लोबिन का जो लौह तत्व मतलब आयरन है, वो फेफड़ों से, फेफड़ा मतलब लंग से ऑक्सीजन लेकर ऑक्सीजन उसे कैरी करता है और फिर शरीर के डिफरेंट पार्ट्स में डिलीवर करता है। इसके बाद सेवेंथ आंसर जो कि हम कर चुके हैं पहले भी, एक बार फिर से देख लेते हैं। ये स्वस्थ शरीर और संतुलित भोजन हमारे शरीर पर कैसे प्रभाव डालते हैं? तो इसका उत्तर है स्वस्थ शरीर और संतुलित भोजन और जीवन का बहुत गहरा रिश्ता है। मतलब इनका स्वस्थ शरीर, हेल्दी बॉडी, बैलेंस डाइट और अपना लाइफ, इसका बहुत ही डीप रिलेशन है। रिश्ता मतलब रिलेशन। यदि हमारा शरीर स्वस्थ होगा तभी हमारा मन भी स्वस्थ होगा और संतुलित भोजन संतुलित भोजन करने से हमारे शरीर को सभी आवश्यक पोषक तत्व जैसे कि विटामिन और कार्बोहाइड्रेट मिलते हैं। तो ये था कंप्लीट आपका ये लेसन Rakt ki Kahani, जो कि हम कर चुके हैं, टेक्स्ट बुक से भी कर चुके हैं और इसके Grammar का भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ। और भी अगर आपको कोई डाउट डिफ़िकल्टी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए, मैं कोशिश करूँगी उसे भी बनाने की। तब तक इसे पढ़िए, समझिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.